जोहार जैसे कि आप सब को मालूम है कि कल हम लोगों ने राज में सरुदलिय बैठक की और आज हम अपने सरकार के सहयोगी दलों के साथ भी हमने एक बैठक की और राज की करोना की स्थिति को ध्यान में रखकर कई महत्पूर्ण बिचार कई सुझाओ हमारे विपक के साथियों के तरब से आया है और मौजूदा हालाद को ध्यान में रखकर सरकार ने कुछ प्राथमिक दस्तर पर एक कुछ नेने लेने लिया है जो हम आपको बताना चाहते हैं जो राज में जो वास्तविक इस्तिती है वो लगबग आप सब लोग अपने एर्दियत अपने मुहले में चीजों को आप लोग महसूस कर रहे हैं देख रहे हैं हम अपने सिमित संसादनों के माद्यम से विबस्थाओं को सुदेड करते हुए और मजबुती से लोगों के स्वास्त लाप कैसे हम दे पाएं इस विशे पर हम लोग लगातार प्रियासरत हैं पूरे राज में जीले अस्तर पर ऑक्सिजन युक्त बेट का उप्लब्द कराना राज में आत्मरक्षक दवाओं की उप्लब्दता के लिए लगातार प्रियास करना राज के परमुक्ष शहरों में हमारे मुख्य मेडिकल कॉलेज में रिसेच सेंटर में बेडों की संख्या बढ़ाना हम लोग ने सुनिशित कर लिया है लेकिन जैसे जैसे बेड़ें बढ़ रही हैं वैसे वैसे अकॉपरेशन भी बहुत तेजी से हो रहा है बहुत तेजी से लोग उन रिक्त जगहों को भर रहे हैं इसका मतलब कि यहां पर अभी संकरमन की सितित में गती में कमी नहीं आई है अभी यह गती कब तक रहेगी यह कह पैना बड़ा मुश्किल है फिर भी हम लोगों ने इस संकरमन को थोड़ा इसका जो रफ्तार है उस में कमी करने के लिए जो इन लोगों जो हम लोग का इस संक्रमन का जो चेन है उसको ब्रेक करने का कुछ हम लोगों ने प्राथमी का स्थर पर नेने लिया है जैसे कि अभी यह नेने लिया गया है कि सभी स्कूलें अब बंध होंगी सभी कॉलेजेश बंध होंगे सभी कोचिंग संस्थाएं बंध होंगी सभी ट्रेनिंग संस्थाएं बंध होंगी सभी आईटियाई बंध होंगे सबी आंगनबाडी केंदरे बंध होंगे साधी के कारिकरम में अधिकतम संख्या जो 200 रखे गई थी उसको घटा कर 50 कर दिया गया है 50 से अधिक लोगों की संख्या ना बढ़ाएं ये हम लोगों का आगरह होगा और राज में होने वाली अगामी जितने भी परिक्षाएं है किसी भी अस्तर की स्कूल के हों, कॉलेज के हों इंट्रेंस हों या फिर किसी भी सस्तागत परिक्षाएं है सबी परिक्षाओं को अगले आदेस तक रद किया जाता है और हम लोग फिर इन विसेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश् संकर्मन को बहुत हलके में ना लें पहले के संकर्मन से यह अभी के संकर्मन के घातक रूप में हम लोग के सामने आ रहा है जहां बच्चे बुढे नौजवान सभी लोग इसके लपेट में आ रहे हैं इसलिए सभी विसेस का नौजवानों से मेरा आग रहा है कि थोड़ी दि उदर बेवज़ा घुमना बंद करें ताकि इसका जो चेन रियक्शन है इसमें ठहरा हुआ, इसमें रुकावट हो, नहीं तो बहुत मुश्किली होंगी चीजों को हालात को संभालना और ये मान के चलें कि जिससे भी आप मिलते हैं वो अगला करोना संक्रमित है और इसी सोच के साथ आप अपने कदमों को आगे बढ़ाएं अगर कोई अगला संक्रमित है, आप उससे संक्रमित होंगे, आपके पूरे परिवार, आपके बालबच्चे, आपके जितने भी रिष्टे नाते हैं सभी इस संक्रमन में चपिट में आ जाएंगे, इसलिए आप लोगों से है कि अभी बेवज़ा कोई भी सहर में ना घुमे और जो भी आवशकता अनुसार कोई भी निकलते हैं, विसेश परिस्ति पे आप निकल सकते हैं, लेकिन मुँ में मास जरूर लगाएं, लोगों उकसे दूरियां जरूर जितना अधिक से अधिक तर्म आप बना सकते हैं, भीड के जून में बिलकुल ना रहें, यह हम लोगों का आगरा होगा, धन्यवाद